हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल crackover में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूं, जो सिर्फ एक fuse के कारण आता है और वो fuse अगर ख़राब हो गया तो उससे गाड़ी में चार से पाँच प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। वो प्रॉब्लम धीरे धीरे करके गाड़ी में आता है। तो पहला प्रॉब्लम क्या है कि अगर DiodeFuse, जो fuse मैं बता रहा हूँ वो उसे हम DiodeFuse कहते हैं, वो fuse अगर ख़राब हो गया आपकी गाड़ी में तो पहला आपका जो एसी का condenser fan है वो सही से नहीं चलेगा, एसी टाइमिंगली काम नहीं करेगा। मतलब अगर आप रनिंग में हैं, गाड़ी चला रहे हैं तो एसी कभी ठंडा किया कभी ठंडा नहीं किया, और एसी का पाइप भी हीट होता है इसी fuse के कारण। तो पहला प्रॉब्लम ये हुआ। दूसरा प्रॉब्लम क्या है कि आपका इंजन सही से कॉन्फ़िग्योर नहीं करेगा। मतलब आपका अगर इंजन सही से कॉन्फ़िग्योर नहीं हुआ, मतलब इंजन सही से स्टार्ट होने से पहले जितना तैयार होता है इंजन चालू होने से पहले, अगर वो चीज़ नहीं हुआ तो इंजन सही से स्टार्ट नहीं होगा, या फिर इंजन कभी कभार स्टार्ट ही नहीं होगा। और तीसरा प्रॉब्लम क्या है कि आपको जो radiator fan है वो सही से टाइमिंगली नहीं चलेगा। और चौथा प्रॉब्लम ये है कि आपका FICD सही से वर्क नहीं करेगा। तो इस fuse को आप चेक करिए, और मैं इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ इस, उस fuse के बारे में ए टू जेड पूरा। अंदर में आपको जो डैशबोर्ड है उसमें क्या क्या लाइट आता है इस fuse के कारण, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी मैं गाड़ी के बिल्कुल सामने हूँ। ये आपका एयर फिल्टर है, बैटरी हो गया।
और इसके ऊपर का जहाँ पे अभी मैं आपको fuse दिखाने वाला हूँ कि मैं fuse कौन सा fuse बोल रहा हूँ, DiodeFuse मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ वो अभी दिखाने वाला हूँ। और उसके पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये जो बॉक्स है ना, यहाँ पे लगा रहता है, देखिए यहाँ पे ये जो बॉक्स लगा रहता है, मैं इसको भी निकाला हूँ। इसमें भी कुछ आपको मुझे दिखाना है यहाँ पे मार्किंग कि ये अंदर क्या लिखा हुआ है और क्या किस चीज़ लिए काम आता है। आप लोगों में प्रॉब्लम ये आ रहा था कि एसी आप लोगों ने तो बहुत कुछ चेक किया था, मैंने जैसा बताया था वैसा आप लोगों ने चेक किया था, फिर भी एसी का जो रेडिएटर का जो फ़ैन था और एसी का जो condenser fan था वो टाइमिंगली नहीं चल रहा था। तो आपको मैं उसके बारे में भी इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। और आपको मैं सबसे पहले दिखाता हूँ मैं किस fuse के बारे में बात कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये जो fuse है, देखिए ये देखिए, इसे हम DiodeFuse कहते हैं। ये जो ब्लैक सा आपको दिख रहा है, देखिए अभी मैं आपको निकाल के भी यहाँ दिखाऊंगा कि अंदर जो डैशबोर्ड में इग्निशन का लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मैं अभी इसको फ़िलहाल आपको एक बार प्रॉपर लोकेशन दिखाता हूँ ये कहाँ पे कनेक्टेड है, देख सकते हैं। ये देखिए, ये जो आपको मोटा वाला केबल है, देखिए यहाँ जो कपड़ा वाला केबल है यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। ये दो दो केबल है, देख सकते हैं, देखिए देख सकते हैं कैसा कनेक्शन है। तो फ्रेंड्स अगर ये जो fuse है ना, ये fuse अगर ख़राब हुआ रहेगा ना तो अंदर से इग्निशन कॉइल का भी साउंड नहीं आएगा। मतलब जो इंजन में इग्निशन कॉइल का साउंड आता है टिक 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 छः से सात बार, वो नहीं आएगा, एक ही बार आएगा। जैसे आप इग्निशन चालू करेंगे सिर्फ एक बार आएगा।
और मैं अभी आपको वो वीडियो दिखाऊंगा कि अगर ये प्रॉब्लम, अगर ये DiodeFuse ख़राब हो गया ना तो गाड़ी में एक प्रॉब्लम आती है, पूरा ज़ोर से गाड़ी एकदम कड़कड़ाहट सा साउंड आएगा। वाइब्रेशन इंजन में एक भी नहीं है, लेकिन इंजन का साउंड बिल्कुल ट्रैक्टर जैसा लगेगा। आपको वीडियो में कम लग रहा होगा, बट आप सामने में खड़ा होकर देखेंगे ना गाड़ी पे तो बहुत ज़्यादा साउंड आएगा। ये वीडियो मुझे एक सब्सक्राइबर ने भेजा है, तो पहले मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको इस DiodeFuse को खोल के दिखाऊँगा ये अंदर में क्या लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप पहले वो वीडियो देखिए। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने वीडियो देखा, उसमें जो गाड़ी जैसे मेरे फ्रेंड सब्सक्राइबर ने चालू किया गाड़ी, तो उसमें उन्होंने की को इग्निशन पर डाला, सिर्फ इंजन से एक बार टक का साउंड आया, सेल्फ लिया उन्होंने, गाड़ी से पूरा कड़कड़ाहट का साउंड आ रहा था। तो उससे वो साउंड क्यों आता है, जो आपका FICD मैंने बताया था ना, जो FICD लीवर मूव करता है ऐसे ऐसे, इंजन चालू करने पे वो खींच जाता है, एसी ऑन करने पे वापस चला जाता है अपने ओरिजिनल पोजीशन पे। तो क्या होता है, अगर ये DiodeFuse ख़राब है तो FICD भी काम नहीं करेगा, आपका condenser fan भी सही से वर्क नहीं करेगा, एसी भी प्रॉपर कूलिंग नहीं करेगा अगर ये fuse ख़राब है तो। और इसका लोकेशन देखिए, यहाँ पे कनेक्टर रहता है, इसी वायर में ही कनेक्टर रहता है। बस ये हो सकता है कि आपका पीछे जो ये आपको दिख रहा है ना, ये मैट, इसके पीछे डाला हुआ हो। किसी किसी गाड़ी में ये fuse उस मैट के पीछे में रहता है, लेकिन आपको ढूंढना यहीं पे है, ठीक है, आपको ढूंढना यहीं पे, इसी के आसपास में रहेगा ये fuse. मैं आपको खोल के दिखाता हूँ इस, इस fuse को। तो फ्रेंड देख सकते हैं, इस fuse को मैंने निकाल दिया है और इस fuse को मैं साथ में ही लेके अंदर में आपको दिखाता हूँ। मेरे पास एक ही fuse है कि इसको तो अभी तो निकाल दिया है, गाड़ी में इग्निशन कॉइल का भी लाइट नहीं आएगा, इंजन से टिक टिक का भी साउंड नहीं आएगा। तो अभी आपको मैं अंदर डैशबोर्ड में दिखाता हूँ कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं, fuse मैंने यहाँ पे सामने रखा हुआ है, इंजन में अभी ये fuse नहीं लगा है, ठीक है। आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, जब मैं इग्निशन चालू करूँगा तो सारा का सारा लाइट आएगा, ठीक है, सिर्फ एक कॉयल का लाइट नहीं आएगा। और इंजन से आगे जो टिक टिक का साउंड है ना, वो भी नहीं आएगा। मैं पहले आपको दिखाता हूँ कि अभी मैंने तो निकाल दिया है, यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो देखिए मैं अभी गाड़ी को इग्निशन पे डाल रहा हूँ, ये fuse आपके सामने में है। आपको पता है कि अभी ये fuse इंजन में नहीं लगा है, तो मैंने जैसा कि बताया ये इग्निशन कॉइल का लाइट नहीं आएगा, बाकी सारा का सारा लाइट आएगा, ये इग्निशन कॉइल का लाइट नहीं आएगा। इंजन से जो छः से सात बार टिक टिक का साउंड आता है ना, वो भी नहीं आएगा। और एक बात, पहले इसको करने से पहले मैं एक चीज़ मैं पिन पॉइंट करना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे ECS जो ओनर थे ना, और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जो जितना भी टीडीआई मॉडल है ना, जितना भी टीडीआई है, मतलब इंडिका में लगा हो, इंडिगो में लगा हो, कोई भी टीडीआई मॉडल है, उसमें आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो इग्निशन कॉइल का लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। भले ही आगे टिक टिक का साउंड ना आए, लेकिन ये इग्निशन कॉइल का लाइट आना चाहिए। तो मैं आपको एक बार चालू करके दिखाता हूँ इग्निशन पर डाल के गाड़ी, बिल्कुल सब कुछ सेम रहेगा, सिर्फ ये इग्निशन का लाइट नहीं आएगा। आप देखिएगा, देखिए ये लाइट नहीं जला, ये लाइट नहीं जला, चेक का भी लाइट नहीं आ रहा है, देख सकते हैं चेक का भी लाइट नहीं आ रहा है। किसी किसी में अगर ज़रा सा भी क्या होता है ना कि अभी जो लेटेस्ट मॉडल था 2010 के बाद का, उसमें ये जो चेक का लाइट है ना वो अलग से ECU में उसका कनेक्शन किया हुआ है। तो देखिए चेक का लाइट आता है किसी में, नहीं आता उससे परेशान मत होइए, सिर्फ आपको देखना है कि ये इग्निशन कॉइल का लाइट नहीं आ रहा है। मैं एक, मैं एक बार और चालू करके दिखाता हूँ। देखिए ऑफ है, इग्निशन पे डाला, ये इग्निशन कॉइल का लाइट नहीं आ रहा है क्योंकि ये fuse ही मैंने निकाल दिया है। मतलब ये fuse ख़राब रहेगा या फिर आप इसको निकाल दीजिए तो यहाँ लाइट नहीं आएगा। और एक चीज़, ये fuse ख़राब रहने से आपका FICD काम नहीं करेगा। दूसरा चीज़, आपका condenser fan सही से नहीं चलेगा, AC का कूलिंग सही से नहीं रहेगा, जब मन किया कूलिंग करेगा नहीं करेगा। तो ये fuse को भी एक बार चेक करिए जिनको AC का प्रॉब्लम आ रहा था। अभी मैं एक बार इस fuse को आ, बिना लगाए हुए ही मैं अपने हाथ में रखता हूँ और गाड़ी को आगे से मैं आपको एक बार जो इग्निशन डाल के आपको साउंड में सुनाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैं इंजन के पास में हूँ और ये fuse मेरे पास में ही है। मैं इस fuse को यहाँ रख देता हूँ और आपको मैं अभी एक बार गाड़ी को इग्निशन में डाल के दिखाता हूँ कि साउंड कैसा आ रहा है। मैं तो अभी फ़िलहाल इंजन को चालू नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ऐसे में इंजन चालू नहीं करना है। मैं आपको सिर्फ इग्निशन पे डाल के दिखाऊंगा कि टिक टिक का साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और मैं इसको फिर लगा के एक बार आपको इग्निशन पे डाल के दिखाऊंगा कि इंजन का साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका मेन काम क्या है, देखिए इसका मेन काम है इंजन को सही से कॉन्फ़िग्योर करना। कॉन्फ़िग्योर का मतलब मेरा, मेरे, मेरे हिसाब से कॉन्फ़िग्योर का ये मतलब है कि इंजन को सही से चालू होने से पहले तैयार करना। मतलब कि आप मान लीजिए आप कहीं भी दौड़ने के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको उतना तो ताकत जुटाना पड़ेगा ना दौड़ने के लिए। अगर आप ऐसे ही दौड़ेंगे बिना खाए पिए तो आपका शरीर आपको नुकसान करेगा। तो इसलिए आपको ये जो fuse का यही काम है कि इंजन को सही से तैयार करता है स्टार्ट होने से पहले, ठीक है। और ये पूरा सिग्नल ECU का जितना सिग्नल है ना, लगभग ये max max to max fifty to sixty percent यही सिग्नल कंट्रोल करता है कि जाने देना है या नहीं जाने देना है ECU को सिग्नल। ये ख़राब रहेगा तो बहुत सारा प्रॉब्लम धीरे धीरे करके गाड़ी में आता है। तो मैं आपको अभी एक बार चालू करके मतलब इग्निशन पे डाल के इंजन का साउंड सुनाता हूँ कैसा है इसका इग्निशन कॉइल का साउंड। सिर्फ एक बार साउंड करेगा, आप देखिएगा। आपने देखा कि मैंने गाड़ी को तीन बार इग्निशन पे डाला और तीनों बार सिंगल बार आवाज़ आया है, ठीक है। और कंटिन्यूअस जैसा आता है साउंड, ये जो एक बार टिक का साउंड आया ये छः से सात बार आना चाहिए। मैं आपको ये fuse लगा के दिखाता हूँ, उसके बाद मैं एक बार फिर से इग्निशन पे डाल के आपको दिखाऊंगा कि गाड़ी में से कैसा साउंड आता है, ठीक है। तो अभी मैं पहले इग्निशन का जो ये जो आपका diode fuse है उसको मैं उसके प्रॉपर जगह पे लगाता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है। और जो मैं एक बार पहले बताया था fuse बॉक्स जो मैंने खोला था, जहाँ पे ये fuse लगा था उसके ऊपर में fuse बॉक्स था, उसके बारे में भी उसमें तीन relay है, उसके बारे में भी आपको मैं अभी बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो फ्रेंड्स मैं अभी ये fuse लगाने वाला हूँ इसके प्रॉपर पोजीशन पे।
और अभी मैंने लगा दिया उसको, उसके प्रॉपर पोजीशन पे आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। देखिए वो फ्यूज़ वहाँ पे लगा हुआ है और मैं आपको एक बार गाड़ी अभी इग्निशन पे डाल के दिखाता हूँ कि साउंड कैसा आ रहा है इग्निशन कॉइल का। सकते हैं आप। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे ये लाइट अभी आया है और ये लाइट अभी चला गया। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने इग्निशन कॉइल का साउंड सुना कि कैसा साउंड आ रहा है। ये जो कंटिन्यूअस जो छः से सात बार जो टिक टिक का साउंड आता है ना, ये आना चाहिए। अगर ये साउंड नहीं आता है, बहुत सारा गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा था कि बहुत लोगों के प्रॉब्लम नहीं आ रहा था, तो अंदर में जो इग्निशन कॉइल का साउंड है ना, मतलब जो अंदर में जो डैशबोर्ड में आपका इग्निशन कॉइल का, जिसको हम बोलते हैं हीटर का साइन, वो दिखाना चाहिए कम से कम, ठीक है। ये साउंड ना भी आए तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अंदर में वो जो आपका जो कॉइल का जो सिग्नल है वो दिखाना चाहिए। अगर नहीं दिखाता है तो आपका वो फ्यूज़ जो मैं बताया डायोड फ्यूज़, वो ख़राब है। फ्रेंड्स अभी मैं आपको वो जो डायोड फ्यूज़ है उसको मैं बताने वाला हूँ कि आप उसको कैसे चेक करेंगे कि वो ख़राब है या सही है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं वो फ्यूज़ अभी अपने लोकेशन पे ही लगा हुआ है। उस फ्यूज़ को आपको सिंपली निकालना है। इधर जो पुश बटन जैसे मैंने निकाला था उस तरह उसको निकालना है और जो ब्लैक वाला है ना उसको अपने नाक से उसको उसको उसका स्मेल आपको सूंघना है, ठीक है। उसका स्मेल आपको चेक करना है। अगर वो स्मेल जला जला हुआ आ, आपको लग रहा है कि हल्का सा जला हुआ स्मेल आ रहा है तो वो डायोड फ्यूज़ ख़राब हो चुका है। अगर वो डायोड फ्यूज़ नहीं ख़राब है, ठीक है, तो आपको ये जो दस नंबर का रिले, ये जो दस नंबर का फ्यूज़ है इसको चेक करना है। ये कौन सा फ्यूज़ है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस बॉक्स में, ये जो बॉक्स है इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सेकंड नंबर पे ECU diode मॉड्यूल, ठीक है, देख सकते हैं दूसरा में ECU diode module radiator fan के ऊपर में, ठीक है। तो इस फ्यूज़ को भी चेक करिए, अगर वो ख़राब नहीं है, अगर वो ख़राब है तो उसको चेंज करिए, नहीं तो फिर ये इसको भी चेक करिए। और दूसरा बात कि अगर वो डायोड फ्यूज़ ख़राब रहने से आपका जितना मैंने पहले बता चुका हूँ, एसी का प्रॉब्लम आएगा, एसी सही से कूलिंग नहीं करेगा, radiator fan सही से नहीं चलेगा, आपका FICD सही से वर्क नहीं करेगा। और दूसरी बात देख सकते हैं वो जिस मैंने दिखाया था पहले कि वो कौन से वायर में कनेक्टेड है वो डायोड फ्यूज़, तो उसके ऊपर में तीन relay लगा हुआ है, देख सकते हैं AC output relay, AC input relay, ECU relay, ठीक है, देख सकते हैं ये तीनों मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये तीनों relay, तो ऊपर का जो दो relay है सही से वर्क नहीं करेगा अगर वो डायोड ख़राब है, इसलिए मैं बोला कि एसी सही से काम नहीं करेगा, वहाँ से भी फॉल्ट आता है, ठीक है। और दूसरी बात आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखने का ज़रूरत है ना, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ आपको जो फ्यूज़ दिख रहा है ना, ये तो मैंने एक टेम्प्रेरी फ्यूज़ रखा है स्पेयर पे, ये आपको जो चार फ्यूज़ दिख रहा है, ठीक है, ये ब्लैक वाला तो नहीं निकलेगा, ये जो ब्लैक वाला फ्यूज़ दिख रहा है ये नहीं निकलेगा, ठीक है, ये तीनों येलो वाले फ्यूज़ निकलते हैं, ठीक है। आपको जब भी मौका मिले आप अगर हुड खोलते हैं तो मैं आपको बोलूँगा एक वीक में इस जो तीन फ्यूज़ है ना येलो वाले जो तीनों, इन तीनों मतलब चारों को ही फ्यूज़ को आपको चेक करना है कि ये फ्यूज़ कहीं जला तो नहीं है। ये सबसे इंपॉर्टेंट। अगर ये फ्यूज़ में से आप ये फ्यूज़ निकाल देंगे गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा, ये फ्यूज़ निकाल देंगे तो भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा, ये फ्यूज़ निकाल देंगे तो इग्निशन जो अंदर जो डैशबोर्ड वैशबोर्ड का लाइट है वो सब नहीं आएगा प्रॉपरली। मतलब ये पूरा जो फ्यूज़ है ये गाड़ी का सबसे पहला फ्यूज़ होता है बैटरी से पावर लेने वाला फ्यूज़, ठीक है। बैटरी से सबसे पहला पावर यही सारा फ्यूज़ में जाता है, उसके बाद ही गाड़ी के अंदर जाता है। तो ये फ्यूज़ को हमको चेक करते रहना चाहिए हमेशा। अगर ये फ्यूज़ ख़राब है, अगर इसमें देखिए, अगर ये फ्यूज़ में से कोई सा भी फ्यूज़ ख़राब हो जाएगा ना, या फिर अंदर देख सकते हैं प्लग रहता है, इसमें जो मेटल का पिन है ना, ये पिन धीरे धीरे रस्टिंग आ जाता है, जिसकी वजह से हल्का शॉर्ट सर्किट करता है ना, मतलब प्रॉपर करंट नहीं जाता तो डायोड को भी करंट सही से नहीं मिलता है, तो डायोड भी धीरे धीरे ख़राब हो जाता है। इसलिए इसको तो एक बार ज़रूर इसका जो पिन है ना उसको क्लीन करते रहिए। एक बार क्लीन कर देंगे तो मुझे नहीं लगता साल दो साल में गंदा होता है, एक बार साल में एक बार तो ज़रूर इसका पिन को क्लीन करिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, और कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा।
और एक बात ये, ये आप लोगों के लिए मैंने एक नया फेसबुक पे पेज क्रिएट किया है, तो उस पेज को आप जाके लाइक करिए, तो मैं उसमें हमेशा लेटेस्ट अपडेट डालता रहूँगा और उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।